UPPCS 2022 लक्ष्य है आपका, इस बार उद्देश्य है निकालना। क्योंकि पोस्ट बहुत सारी स्पेसिफिक भी आ रही हैं तो आपने अगर स्पेशल डिग्री ली है तो आपको और सुनहरा अवसर है। और हालाँकि अभी एसडीएम वगैरह की जो परंपरागत पद होते हैं, उनकी संख्या बहुत कम है। लेकिन अगर सरकार चेंज होती है तो बहुत ज़्यादा चांसेस रहेंगे बढ़ने के। इस सरकार में भी प्रयास तो रहेगा ही कि कुछ पद बढ़ें, ऐसा नहीं है कि इतने ही पद रहेंगे। उम्मीद की जा सकती है कि पद ठीक ठाक संख्या में आए। हालाँकि अभी तक 2019, 20, 21 में तो निराश ही किया है लोगों ने। फिलहाल आपको तो हर स्थिति में परीक्षा देनी है, चाहे पद कम रहें अथवा अधिक रहें। ठीक है, ये तो परसेप्शन की बात है कि हमने ये मान के मान लिया, अनुमान कर लिया कि प्रीलिम्स के रिजल्ट तक तो वेट कर सकते हैं पदों को बढ़ने का, आयोग भी प्रयास करता है, है ना, तब तक हम उम्मीद कर सकते हैं कि पद रहेंगे। लेकिन पद चाहे जितने रहें, आपको तैयारी, आपको परीक्षा तो देनी ही होगी, लक्ष्य है तो। तो इसीलिए वैकल्पिक विषय भी आपको चुनना होगा पैटर्न के अनुसार, और उस पर अपनी पकड़ बनानी होगी। वैकल्पिक विषय वो आपका सेगमेंट है जो प्रीलिम्स के बाद तैयार नहीं हो सकता है, आपको इसको प्रीलिम्स एग्ज़ाम के पहले ही तैयार कर लेना है। तो बहुत चतुराई के साथ पैटर्न को एग्ज़ाम में किस तरह से नंबर मिलेंगे, स्केलिंग होगी या नहीं होगी, इन सब चीज़ों का आकलन करना होगा। तो 2019, 2018, 19, 20 और 21, 21 से तो स्केलिंग लागू हो रही है, 18, 19, 20 ये तीन ऐसे वर्ष रहे जहाँ स्केलिंग लागू नहीं रही, जिसके कारण कुछ विषयों को, जो मैथ हैं, साइंस के जो विषय हैं या संस्कृत हो गया, कुछ विषयों को बहुत ज़्यादा नंबर मिले। हालाँकि कुछ उसमें भी अपवाद हैं, उसमें भी जैसे संस्कृत में पिछले वर्ष बहुत ही कम अंक लोगों को मिले, रिजल्ट सामने आया, लेकिन अमूमन स्केलिंग में देखा गया काफ़ी अंतर सब दो विषयों के बीच देखा गया, आर्ट्स और साइंस के जो विषय हैं। लेकिन चूँकि इस बार स्केलिंग लागू हो रही 2021 से, और 2021-22 में स्केलिंग यथावत रहेगी जैसे बहुत पहले लागू होती थी, तो आपके लिए अब विषय का चुनाव अपेक्षाकृत काफ़ी सरल हो गया है। तो आपको कौन से विषय चुनने हैं, इस पे इस वीडियो में थोड़ी सी मदद आपको विषयों को चुनने में मैं कर सकता हूँ। तो विषय का चुनाव कैसा होना चाहिए? पहला तो विषय रोचक होना चाहिए, बहुत ज़्यादा बर्डन ना हो, अर्थात सिलेबस बहुत ज़्यादा ना हो, सिलेबस समझ में आना चाहिए। सिलेबस ऐसा हो जो आपके प्रीलिम्स में भी काम दे, मुख्य परीक्षा में भी काम दे, थ्रू आउट जो आपकी तैयारी में काम दे, निबंध में भी काम दे, इंटरव्यू में भी काम दे, ऐसा विषय आपको चुनना चाहिए। तो ऐसे विषयों में जो आपको स्केलिंग लागू होने के बाद फ़ायदा पहुंचाएंगे, जो बहुत आसानी से तैयार हो जाएँगे, जिसमें अनिवार्य प्रश्नों को आप बहुत आसानी से हल कर लोगे। उन विषयों की सूची मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। अगर आप इनको पढ़ लेते हो, चूँकि वैकल्पिक विषयों आप जीएस हर कोई तैयार करके जाता ही है और उसमें कुछ ना कुछ लिखता ही है, तो नंबर जो जीएस के होते हैं उसमें बहुत ज़्यादा फर्क नहीं आने वाला है। किसी को 400 मिलेंगे, किसी को 420 मिलेंगे, तो किसी को 390 मिलेंगे। अंतर कहाँ उत्पन्न होगा? आपके वैकल्पिक विषय में। वैकल्पिक विषय अगर आप बहुत ही सतही लिखते हो, जीएस में सतही लिखोगे तो वहाँ पर सतही जानकारी पर नंबर तो मिल जाएगा आपको, लेकिन विषय में अगर सतही जानकारी आप दोगे तो विषय विशेषज्ञ जो होता है आपके नंबर काट के पकड़ा देगा शून्य। तो इसलिए वैकल्पिक विषय आपको सारी चीज़ें, चाहे वो क्रिटिकल एनालिसिस करना हो, ठीक, भूमिका हो, कोई सिद्धांत हो, सबकी मजबूत पकड़ आपको होनी चाहिए। उसका औचित्य क्या है, क्या प्रासंगिकता है, ये सब चीज़ें आपको पढ़नी पड़ती हैं। इसीलिए इसको अभी से आपको तैयार करना है। ये जो आपकी मेहनत होगी आपके प्रीलिम्स में और मुख्य परीक्षा में भी काम देगी अगर आप विषयों का चुनाव उस तरीके से करते हो। आइए हम आपको, और अगर आप ऐसा कर लेते हैं, प्रीलिम्स के पहले विषय टू थर्ड अर्थात दो तिहाई भी समाप्त कर लेते हैं, तो भी आपके सिलेक्शन के चांसेस बढ़ जाते हैं। क्यों? क्योंकि उसके बाद प्रीलिम्स का जब रिजल्ट आता है या प्रीलिम्स एग्ज़ाम जब देते हैं, तो जब मेंस की तैयारी आप करने जाते हैं तो आपका एक मज, म, जो सबसे महत्वपूर्ण पोर्शन है जिसमें सबसे ज़्यादा समय लगना होता है, तो वहाँ सिर्फ रिवीजन करना आपके लिए रह जाता है। तो बाकी का समय आप करंट अफेयर्स और जीएस, निबंध, हिंदी जो भी है चीज़ें उसमें लगा सकते हो। मुख्य परीक्षा की अन्य चीज़ों में आप समय दे सकते हो। इस तरह से अपना आपको स्ट्रेटजी बना के चलना है कि जीएस तो आप पढ़ ही रहे हो प्रीलिम्स के लिए, ठीक है, वो बैलेंस हो जाएगा, लेकिन मुख्य परीक्षा के लिए आपको वैकल्पिक विषय जो है, एक बड़ा पोर्शन जो है, देखने में केवल दो पेपर है लेकिन सबसे बड़ा, बड़ा पोर्शन है क्योंकि आपको गहराई से पढ़ना है, तो उसको आपको अभी से पढ़ना है, उसको तैयार कर लेना है। ये आपको अभी से लक्ष्य बना के चलना है। कर लिया तो हंड्रेड परसेंट गारंटी आपको फ़ायदा मिलेगा, मुख्य परीक्षा में मैक्सिमम मार्क्स आप अर्जित करोगे। बाकी थोड़ा बहुत किस्मत ने साथ दिया तो एसडीएम का पोस्ट मिल जाएगा। अब ये आ, मैंने जो लिस्ट बनाई है, हिस्ट्री, इतिहास, पीएसआईआर जो आपका पॉलिटिकल साइंस और आईआर होता है, ठीक है, राजनीति शास्त्र, जियोग्राफी, भूगोल, इकोनॉमी, अर्थव्यवस्था, सोशलॉजी, समाजशास्त्र, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, लोक प्रशासन, ये वो विषय हैं जो आपका जीएस, प्रीलिम्स, मुख्य परीक्षा और एसे थ्रू आउट आपकी तैयारी हो, चाहे वो इंटरव्यू हो, वहाँ पे भी बहुत काम आता है।
हिस्ट्री पूरा फर्स्ट पेपर, फर्स्ट पेपर का आधे से ज़्यादा पार्ट वो हिस्ट्री से ही रिलेटेड है, हिस्ट्री ही उसमें पूछी जाती है, ठीक है, फर्स्ट पेपर। और जो मॉडर्न हिस्ट्री का पोर्शन, आर्ट एंड कल्चर का पोर्शन आप पढ़ोगे मेंस के लिए, प्रीलिम्स में वही आपको पढ़ना है, तो वो इतना डीप नॉलेज, इतनी डीप तैयारी आपकी रहेगी तो प्रीलिम्स आपका बहुत आसानी से वहाँ से जो क्वेश्चन आते हैं आप टैकल कर लोगे उनको। तो हिस्ट्री एक अच्छा विषय है और सार, चूँकि आपको पढ़ना ही पढ़ना है हिस्ट्री प्रीलिम्स के लिए, मुख्य परीक्षा के लिए, इसलिए आपको विषय लेने में ये सुविधा होगी कि आपका एक वैकल्पिक विषय प्रीलिम्स और मुख्य परीक्षा के साथ साथ तैयार होता जाएगा। ठीक यही बात पी एस I R के साथ है। सेकेंड पेपर पीएसआईआर का ही है लगभग लगभग, तो जब आप पढ़ते हो तो सेकेंड पेपर जीएस का अपने आप तैयार होता है। जीएस जो आपका प्रीलिम्स वाला होता है उसमें भी यहाँ से मैक्सिमम प्रश्न आते हैं, और निबंध में भी यहाँ से एक प्रश्न पक्का है कि आता ही आता है, एक या दो प्रश्न आते ही आते हैं यहाँ पे, ठीक है। पीएसआईआर से दो निबंध आपको यहाँ से मिल जाते हैं। जियोग्राफी में ठीक यही है, जियोग्राफी में भी दो निबंध आपको मिलेंगे। प्रीलिम्स के लिए जियोग्राफी का आपको पता है भूमिका बहुत बड़ी है, और मेंस के लिए भी, मेंस में हालांकि जीएस का जीएस में जियोग्राफी थोड़ा सा ही है, लेकिन अगर आप थर्ड पेपर के पर्यावरण, पारिस्थितिकी, आपदा प्रबंधन सबको मिला लोगे तो जियोग्राफी का भी अच्छा खासा पोर्शन कवर करता है, जिसमें करंट अफेयर्स का भी पोर्शन आता है। तो जियोग्राफी जब आप ऑप्शनल के रूप में पढ़ते हो तो प्रीलिम्स में जियोग्राफी के सारे प्रश्न आपके सही होंगे ही होंगे, जो कि मानचित्र आप अच्छे से कर लोगे सारी चीज़ें। और इसके बाद निबंध आपके दो निबंध, चूँकि फैक्ट मांगता है UPPCS में जो ऐसे है बहुत ज़्यादा फैक्ट आपको आंकड़े चाहिए, पूरे मिल जाते हैं आपको, तो दो ऐसे आपको आराम से यहाँ मिल जाएगा। और जीएस जो मुख्य परीक्षा में है first paper, fourth paper और थर्ड पेपर में आपको कंप्लीट वहाँ पे कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी अलग से। इकोनॉमी, थर्ड पेपर इकोनॉमी आपका जीएस मुख्य परीक्षा में थर्ड पेपर में आधे से ज़्यादा पोर्शन इकोनॉमी का है, करंट अफेयर्स में इकोनॉमी आती है। इसके अलावा प्रीलिम्स में इकोनॉमी से प्रश्न आते ही आते हैं, ठीक है, आंकड़े आते ही आते हैं। तो यहाँ भी इकोनॉमी भी आपका अगर विषय तैयार कर रहे हो तो करंट अफेयर्स जितने भी इकोनॉमी के आंकड़े आते हैं वो तैयार रहेंगे ऑलरेडी आपके, ठीक। और प्रीलिम्स में प्रश्न हो जाएंगे, मेंस में प्रश्न हो जाएंगे। एक प्रश्न आपका निबंध में, निबंध में तो ये आ, समझ लीजिए आपको लाभ होगा कि जो भी निबंध आप लिखोगे, चूँकि इकोनॉमी सभी विषय, चाहे वो सोशल डाटा हो, ठीक है, और इकोनॉमिक है ही, राजनीतिक आंकड़े भी, बहुत सारे आंकड़े इकोनॉमी में आपको पढ़ने पड़ते हैं, ठीक है। तो डाटाओं का आपको, आपके पास एक समुंदर होगा, जहाँ चाहे आप वहाँ यूज़ कर सकते हो, अच्छे अंक पा सकते हो, ठीक है। डायग्राम वगैरह बनाने में बड़ी आसानी होगी। सोशियोलॉजी समाजशास्त्र का भी फर्स्ट पेपर भारतीय समाज, second paper sociology, third paper और फोर्थ पेपर, ये चारों पेपर में आपके यूज होने वाला विषय है सोशलॉजी के। मैक्सिमम प्रश्न यहाँ पे जीएस के आपको मिल जाएँगे। पाँच पाँच छः छः प्रश्न एक एक पेपर में आते हैं, तो सबसे ज़्यादा फायदा आपको सोशलॉजी में मिलता है मेंस में, मुख्य परीक्षा में। इसके अलावा सोशलॉजी जो आपका प्रीलिम्स में है वहाँ भी प्रश्न आते हैं, सोशल जो स्ट्रक्चर है या सोशल डायनेमिक्स है, करंट अफेयर्स में जो सो, सोशल इश्यूज हैं वहाँ से प्रश्न प्रीलिम्स में पूछे जाते हैं बहुतायत में। इसके अलावा भारतीय समाज से बहुत सारे प्रश्न, जो सामाजिक ढांचा है यहाँ का, सामाजिक संरचनाएँ हैं, यहाँ से प्रश्न आते हैं। यहाँ भी डाटा आपको पढ़ना होता है, तो चूँकि आप वैकल्पिक विषय में डाटा पढ़ते हो तो वो डाटा आपको करंट अफेयर्स में भी, प्रीलिम्स में भी, मुख्य परीक्षा में दोनों जगह काम आ जाता है। निबंध भी सोशलॉजी से दो निबंध आप इजीली लिख लोगे। पहला तो फिक्स रहेगा स्टैटिक वाला, दूसरा वाला जो करंट अफेयर्स में आता है सोशल, वो भी आपका फंस जाएगा। तो एक से दो निबंध आपको यहाँ से सोशलॉजी से मिल जाएँगे और ढेर सारे डाटा यहाँ से भी मिल जाएँगे आपके, ठीक है। निबंध भी लिखो, लिखोगे तो डाटा आपको सोशलॉजी से बहुत सारे यहाँ से मिल जाते हैं। और वैकल्पिक विषय सरल भी है, ये सुविधाजनक है, छोटा है, अगर आपको सही मटेरियल मिल गया तो बहुत अच्छे से तैयार हो जाता है। और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, पब्लिक एड भी सेकंड पेपर जो आप पढ़ते हो, जैसे पी एस I R है, उसी तरह पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन सेकंड पेपर में पूरी मदद करेगा, फोर्थ पेपर में पूरी मदद करेगा, करंट अफेयर्स में भी मदद करेगा। प्रीलिम्स में भी काफ़ी क्वेश्चन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन अगर आप वैकल्पिक विषय पढ़ते हो तो प्रीलिम्स में भी काफ़ी मिल जाएगा। और एक निबंध आपको पब एड अगर आप वैकल्पिक विषय पढ़ते हो तो वहाँ से लिखने में मदद मिलेगी। इसके अलावा ये विषय ऐसे हैं जो जहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं आपके इंटरव्यू में भी, बहुत बहुत सारे प्रश्न, और इनको बनाने में इस, इससे जो रिलेटेड क्वेश्चंस हैं आप देखोगे तो इंटरव्यू में यहीं से रिलेटेड प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं, साक्षात्कार में काफ़ी मदद मिलेगी। तो ये विषय ऐसे हैं जिनको आप लेकर के बहुत ईजिली, अर्थात बिना एक्स्ट्रा वर्क किए, कम श्रम में, कम लागत में आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। चूँकि आजकल जो प्रीलिम्स में फैक्ट्स पूछ रहे हैं, कुछ नया वो लाना चाहते हैं, जो प्रचलित पुस्तकें हैं, घटना चक्र हो गई या फिर पी वाई क्यू है, वहाँ से अलग प्रश्न बनाना चाहते हैं ताकि कंपटीशन थोड़ा सा इंक्रीज़ हो। उनको पता है कि अब हर कोई पढ़ रहा है तो कुछ ना कुछ नया हमको देना ही पड़ेगा। इसलिए ये चैलेंज भी आपका आसान हो जाता है जब आप इन विषयों में से एक विषय चुनते हो। डीप चूँकि पढ़ाई करते हो, डीप स्टडी करते हो इन विषयों की आप, तो इनसे रिलेटेड जो प्रश्न आते हैं वही जो नए प्रश्न हैं इनसे रिलेटेड ही रहेंगे वो, तो वो प्रश्न आपके कवर हो जाएँगे यहाँ से। काफ़ी कुछ आपको नया सीखने को यहाँ पे मिल जाता है, बहुत सारे नए नए फैक्ट्स विषय के अंतर्गत जब आप पढ़ते हो तो मिलते हैं आपको, बहुत कुछ लिखने को, बहुत कुछ सीखने को।
एक अच्छा अप्रोच विषय से संबंधित आपका डेवलप हो जाता है, जो आपके थ्रू आउट तैयारी में, पूरी परीक्षा प्रक्रिया में आपकी मदद करता है। तीन विषय, हिस्ट्री, सोशोलॉजी और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, इन तीन विषयों की संपूर्ण स्टडी मटेरियल और क्लास, वीडियो क्लासेस मौजूद हैं। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन और हिस्ट्री दोनों भाषाओं में, हिंदी इंग्लिश में, सोशलॉजी जो कि मैं पढ़ाता हूँ वो हिंदी भाषा में आपको मटेरियल्स और वीडियोस मिलेंगे। इंग्लिश में मटेरियल मिल जाएगा, वीडियो आपको हिंदी में ही मिलेंगे सोशलॉजी के। बाकी पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन और हिस्ट्री के वीडियोस और पीडीएफ आपको इंग्लिश हिंदी दोनों में आपको कम समय में डिस्क्रीट मटेरियल्स आपको मिल जाएंगे, तैयारी कर लेंगे, काफ़ी कई बार रिवाइज भी कर लेंगे, ठीक है। और कुछ डाउट रहता है तो उसको भी सॉल्व करके जल्द से जल्द, मतलब प्रीलिम्स के पहले ये टारगेट बनाइए कि इनको ख़त्म कर देना है। अगर ख़त्म हो गया तो आपका आधा बोझ, आधे से ज़्यादा हल्का हो जाएगा। फिर बस रिवीजन करना है इसे, बाकी जीएस और आंसर राइटिंग के माध्यम से और ज़्यादा जो अपनी शार्पनेस है एग्ज़ाम के लिए वो बढ़ानी है। बहुत सारे लोगों के साथ ये दिक्कत होती है कि लिखने में बहुत प्रॉब्लम है, बहुत धीरे धीरे लिखते हैं, मैंने देखा है बहुत धीरे धीरे लोग लिखते हैं। तो जब उस ऐसे लोगों के लिए जो बहुत धीरे लिखते हैं, इसका मतलब कि आदत नहीं है तो आदत डालनी पड़ेगी, आंसर राइटिंग अभी से करनी पड़ेगी आपको। अगर बहुत स्लो आपकी राइटिंग है, अगर राइटिंग ठीक ठाक है, पहले से लिखते आए हैं, तो फिर दिक्कत नहीं होती, फिर दो तीन महीने की आंसर राइटिंग बहुत है आपके लिए, ठीक है। तो वो आदत बन जाती है आंसर लिखने की ना, ठीक है। तो आपको पता है कि किस प्रकार के प्रश्न में कहाँ क्या लिखना है, क्या फ्रेमिंग होनी चाहिए, वो माइंड में सेटअप हो जाता है, ठीक। तो वही आपको डेवलप करना है उसके बाद। लेकिन वैकल्पिक विषय तैयार नहीं रहेगा तो वो नहीं हो पाएगा, फिर आपका पूरा टेंशन रहेगा कि कैसे हम अपना एक विषय तैयार करें। तो ये सब बातें हैं टेक्निकल जो आपको सामना करना पड़ सकता है प्रीलिम्स के रिजल्ट के बाद, ठीक है। तो उम्मीद है आपको हेल्प मिली होगी। और बाकी नोटिफिकेशन शायद इसीलिए नहीं दे रहे हैं क्योंकि पद नहीं है ज़्यादा, क्योंकि अब तक दे देना चाहिए था। लेकिन बहुत ज़्यादा इंतज़ार आयोग भी नहीं करेगा, वो भी जल्द दे देगा नोटिफिकेशन, जितने पद हैं उसी पर ही। तो आप लोग अपनी तैयारी 12 जून को जो टारगेट है, डेट दे दिया गया है, उसी को देख करके करनी है। कम पद रहेंगे तो निश्चित रूप से कंपटीशन बहुत तगड़ा रहेगा प्रीलिम्स के लिए, तो पूरी जान लगा दीजिए कि रुकने ना पाए। फिर मेंस तो आसान रहेगा ही आपके लिए अगर प्रीलिम्स निकल गया तो। मेन कंपटीशन प्रीलिम्स हो जाता है जब पद बहुत कम रहते हैं तो। इतिहास, लोक प्रशासन या समाजशास्त्र, इन तीन विषयों में से कोई विषय वैकल्पिक विषय के रूप में अगर पढ़ना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ सकते हैं इस व्हाट्सएप नंबर पे संपर्क करके। बहुत बहुत धन्यवाद।